दिल्ली मेट्रो रेल निगम की उस याचिका पर सुप्रीम कोट ततकाल सुनवाई के लिए राजी हो गया है जिसमें आरोप लगाया गया है कि पेडों की कटाई के लिए आवश्या कनुमती नहीं मिलने के कारण इसके निर्मान कारे रुके हुए हैं दरसल सुप्रीम कोट ने डियमार्सी की याचिका पर ततकाल सुनवाई के लिए उसे सूचिबत करने का फैसला लिया है आपको बताएं कि ये बोला गया है कि परियोजनाय रुखने के कारण करीब 3,000 करमचारी खाली बैठे हैं डियमार्सी को प्रते दिन 3.5 करोड रुपे क नुकसान हो रहा है मामले को सूचिबत करने का आश्वाशन देते हुए पीट ने शीष अदालत के अधिकारी को इस पहलू पर विचार करने का निर्देश दिया है आपको बताएं विदी अधिकारी ने कहा है कि डियमार्सी ने लंबे जनित याचिका में अंत्रिम मौचपोर से मजलिस पार्क और एरो सिटी से तुगला काबाद कॉईडोर के विस्तार कार्ये के लिए दस अजार से अधिक पेडों की पहचान किये है उन्हें काटने के लिए आवश्यक अनुमती नहीं मिल पाई है अगर आप हमारे वीडियो फेस्बुक पर देख रहे है तो मारे फेस्बुक पेज पंजाब केसरी दिल्ली को लाइक कीचे और अगर आप हमारे वीडियो यूट्यूब पर देख रहे है तो मारे चैनल पंजाब केसरी दिल्ली को सब्सक्राइब कीचे झाल झाल